दोस्तों आज हम बात करेंगे Microsoft Excel के बेसिक फंक्शंस के बारे में। जैसे हमें Microsoft Excel में जोड़ घटाव गुना भाग करना होता है तो वो किस तरह से करते हैं। तो दोस्तों अगर आप Microsoft Excel में स्टार्ट किए हैं, Microsoft Excel को यूज़ करना बिगनर है अगर, तो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाला है। बहुत ही आसान तरीके से हम यहाँ पर बताएंगे। तो दोस्तों अ, सबसे पहले देख लेते हैं कि किस तरह से हम लोग Microsoft Excel पे काम करते हैं। तो सबसे बेसिक जो function होता है जैसे जोड़ घटाव गुना भाग का, तो ये हम कैसे करते हैं। तो दोस्तों क्या होता है कि जब हमें किसी भी चीज़ को, किसी भी अमाउंट को जोड़ना होता है तो हम कैसे करते हैं, जैसे कैलकुलेटर से अगर जोड़ना होता है तो पहले अमाउंट टाइप करते हैं, फिर से प्लस का साइन देते हैं, फिर से अमाउंट टाइप करते हैं, तो इस तरह से हमें जोड़ना होता है। लेकिन Microsoft Excel में हमें एक एक अमाउंट को जोड़ना नहीं होता, हमें यहाँ पर सेल को सेल से जोड़ना होता है और रिजल्ट ऑटोमेटिक आ जाता है। जैसे हम यहाँ पर एक नंबर लेके एग्जाम्पल के साथ समझते हैं। यहाँ पर हम टाइप करते हैं, जैसे इस सेल में हमने पंद्रह टाइप किया है और यहाँ पर बीस टाइप किया है। अब अभी हमें इन दोनों सेल को जोड़ना है, इन दोनों अमाउंट को जोड़ना है, पंद्रह और बीस को। तो जनरली क्या होता है, हम लोग पंद्रह टाइप करते हैं, फिर से प्लस करके फिर से बीस टाइप करते हैं। लेकिन Microsoft Excel में हम इस तरह से इक्वल टू का साइन देंगे और पहले ये जो सेल है ए थ्री, ये ए हमारा कॉलम हो गया और तीसरे नंबर का जो सेल है तो ये ए थ्री सेल हो गया। ए थ्री सेल दिए, यहाँ पर हमने प्लस का साइन दिया और यहाँ पर हम बी थ्री सेल को सिलेक्ट कर लिए। तो अभी क्या हो रहा है कि हमें अमाउंट टाइप नहीं करना पड़ा, पंद्रह और बीस अलग-अलग से टाइप नहीं करना पड़ा। हमने यहाँ पर A three plus B three दिया है। जैसे इंटर करेंगे तो इन दोनों नंबर का जोड़ यहाँ पर हो जाएगा। दोस्तों अभी हमें क्या है कि जैसे हमने यहाँ पर सेल को जोड़ा है, नंबर को नहीं जोड़ा है, हमने सेल को जोड़ा है। जैसे हम यहाँ पर अगर कोई भी नंबर चेंज करते हैं, अमाउंट चेंज करते हैं, तो यहाँ पर ऑटोमेटिक जो है चेंज होता चला जाएगा। उसी तरह से दोनों सेल में से किसी भी सेल में हम अगर कोई भी नंबर डालते हैं तो ये दोनों सेल, सेल जो है जुड़ता चला जाएगा। तो देख सकते हैं आपके सेल को सेल से जोड़ सकते हैं, उसी तरह से सेल को सेल से घटा सकते हैं, गुना कर सकते हैं, भागा दे सकते हैं। अब जैसे मान लीजिए हमें किसी नंबर को जो है, अ, गुना करना है, तो यहाँ पर हम ले लेते हैं, कोई नंबर ले लेते हैं जैसे पच्चीस, और यहाँ पर जो है कोई नंबर हमने ले लिया, ठीक है। अभी हमें क्या है, दूसरा ऑप्शन जो है, अ, माइनस करना है, घटाना है इसमें से, तो इक्वल टू दिस सेल, तो यहाँ पर देख सकते हैं डी थ्री सेल सेलेक्ट हुआ है, माइनस का साइन देंगे और ई थ्री सेल को सेलेक्ट करेंगे। तो अभी क्या होगा कि डी थ्री में से ई थ्री को माइनस कर देगा। एंटर करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं कि बीस में से दस को घटा दिया, हमें अमाउंट नहीं डालना पड़ा, अमाउंट डालने की कोई ज़रूरत नहीं। यहाँ पर हम सेल का रेफरेंस दिए, इससे होगा क्या कि अगर हम यहाँ पर कोई भी नंबर चेंज करते हैं तो उसके हिसाब से यहाँ पर माइनस होता चला जाएगा। जैसे पचास में से दस माइनस हुआ तो चालीस हो गया। उसी तरह से Multiply अगर हमें करना होता है तो बस हम सेल का रेफरेंस दे देंगे। जैसे यहाँ पर हमने इक्वल टू टाइप किया, इस सेल को सेलेक्ट किए, उसके बाद Multiply का साइन दे के इस सेल को सेलेक्ट कर लिए। अब क्या है, अभी ज़ीरो आ रहा है, हम यहाँ पर कोई भी अमाउंट टाइप करेंगे, जैसे पचास टाइप किए, और यहाँ से इसको Multiply कितने से करना है, मान लीजिए दो हम टाइप किए तो दो से Multiply कर देगा। उसी तरह से चार टाइप करेंगे तो चार से Multiply कर देगा, पाँच करेंगे तो पाँच से कर देगा। इसी तरह से हमें जितने से भी Multiply करना है बस इस सेल में वैल्यू डालते जाएंगे और यहाँ पर जो है Multiply होता चला जाएगा। बस ये क्या है, सेल को सेल से Multiply कर रहा है, ए फाइव को बी फाइव से Multiply कर रहा है। तो इस तरह से बहुत ही आसान हो जाता है। दोस्तों अब हम देख लेते हैं कि Divide कैसे करते हैं। तो Divide में भी सेम चीज़ है, हमें ऑपरेटर को बताना होता है, ऑपरेटर देना होता है, जैसे इक्वल टू दिस सेल और माइनस ये सॉरी Divide का साइन देंगे और इस सेल को सेलेक्ट करके एंटर करेंगे। अभी है एरर आ रहा है, लेकिन जैसे ही हम कोई नंबर टाइप करेंगे, जैसे यहाँ पर हमने 500 दिया और इसको दो, दो से Divide करना है, जैसे ही टू टाइप करेंगे तो यहाँ पर दो से Divide कर देगा। यहाँ पर अगर हम कोई भी नंबर डालते हैं तो उसके हिसाब से Divide होता चला जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं कि कितने आसानी से आप जो है जोड़ घटाओ गुना भाग का काम कर सकते हैं। दोस्तों अगर मान लीजिए इसको दो से भागा देना है तो आप इक्वल टू का साइन दीजिए, इस सेल को सेलेक्ट कीजिए, Divide का साइन लीजिए और यहाँ पर टू टाइप कर दीजिए। इस तरह से भी दो से Divide हो जाएगा। लेकिन इसमें फ़ायदा ये है कि आप यहाँ पर इस सेल को सेल से Divide कर दीजिए। जैसे हमने यहाँ पर ए सेवन को बी सेवन से, ए सेवन को बी सेवन से Divide किया है, तो अब हम यहाँ पर अगर टू से करना होगा तो टू टाइप करेंगे, फोर से करना होगा तो फोर टाइप करेंगे, फाइव से करना होगा तो फाइव टाइप, फाइव टाइप करेंगे और इस तरह से Divide होता चला जाएगा। फंक्शंस का यूज़ जो है आप बहुत ही आसानी से बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं। तो दोस्तों देख लेते हैं हमारे पास कुछ जो है नंबर है, उन नंबर को हम जोड़ के देख लेते हैं कि जैसे बहुत ज़्यादा नंबर, अभी तो हमारे पास एक या दो नंबर था तो इस तरह से हम जोड़ लिए, लेकिन अगर हमारे पास बहुत ज़्यादा नंबर होगा, जैसे मान लीजिए इस तरह से कुछ नंबर दिया हुआ है और इन सारे नंबर को हमें जोड़ना है, तो जैसे इन सारे नंबर को हमें जोड़ना है तो दोस्तों इसको जोड़ने का जो है बहुत सारा तरीका है। तो इसके लिए हम सम का function लगाएंगे। Sum formula कैसे लगेगा, सबसे पहले टाइप करेंगे equal to S U M type करेंगे तो सम का function इनेबल हो जाएगा। अब हमें यहाँ से रेंज देना है तो हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे पूरे रेंज को। यहाँ पर देख सकते हैं कि ए थ्री से ए ग्यारह तक जो है इसको, इस रेंज को सेलेक्ट कर लिया है इसने। अब हम ब्रैकेट क्लोज करके जैसे ही इंटर करेंगे तो यहाँ पर इन सभी नंबर का जोड़ आ जाएगा। हमें किसी भी नंबर को अलग-अलग बताना नहीं पड़ा, ना प्लस का साइन देना पड़ा। सब Sum formula जो होता है वो सारे नंबर को जोड़ने के लिए होता है। तो दोस्तों देख सकते हैं कि कितने आसानी से हम इन सारे नंबर को एक बार में जोड़ लिए। इससे भी आसान तरीका है दोस्तों सम करने का। जैसे हमें सम करना है, जैसे यहाँ पर सीक्वेंस में सारा नंबर है और यहाँ पर हमें इन सारे नंबर का टोटल करना है, तो बस कीबोर्ड से अल्ट और इक्वल टू प्रेस करेंगे। कीबोर्ड से अल्ट के साथ जैसे इक्वल टू प्रेस करेंगे, एंटर करेंगे तो यहाँ पर सभी नंबर का सम हो जाएगा। दोस्तों एक और उससे आसान तरीका है, कि इस पूरे रेंज को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपको ऑटो सम का ऑप्शन दिख जाएगा। पूरे रेंज को सेलेक्ट करने के बाद ऑटो सम का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि सभी नंबर का टोटल हो गया है। दोस्तों आप देख लेते हैं, मान लीजिए इस नंबर को आपको इसमें से माइनस करना है, जैसे इतना सारा टोटल किया हुआ है, टोटल इसका 1822 है, इसमें से आपको इस नंबर को 200 जो है अमाउंट है, इस अमाउंट को माइनस करना है। तो कैसे करेंगे, उसके लिए हम सबसे पहले देख लेते हैं, दो तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहला जो तरीका है, सम का function लगाएंगे, सम का function लगाएंगे और यहाँ पर पहला रेंज हम यहाँ से यहाँ तक, जैसे ए थ्री से ए फाइव तक दे देंगे। पहला रेंज हो गया, कॉमा लगाएंगे। अब हमें क्या है कि ये 200 नंबर, 200 अमाउंट जो है इसको छोड़ना है, तो फिर यहाँ से उस सेल को छोड़ के बाकी सारा जो सेल है उस सेल का रेफरेंस ले लेंगे। तो अभी क्या है, दो भाग में हमने यहाँ पर जोड़ा है, ए थ्री से ए फाइव तक कॉमा लगा के ए सेवन से ए एलेवन तक, ब्रैकेट क्लोज करेंगे और एंटर करेंगे तो यहाँ पर जो है 200 को माइनस करते हुए यहाँ पर सभी सेल को जोड़ के टोटल दे दिया है। अब मान लीजिए दूसरा तरीका देख लेते हैं। दूसरा तरीका क्या है कि यहाँ पर हम इक्वल टू सम का फॉर्मूला लगाएंगे और इस पूरे रेंज को सेलेक्ट करेंगे, पूरे रेंज को सेलेक्ट करेंगे, कॉमा लगाएंगे। अभी क्या है कि Sum formula में ये सारा नंबर पहले तो जोड़ देगा, जोड़ने के बाद कितना अमाउंट आएगा, 1822 आएगा। अब हमको माइनस का साइन देना है और इस सेल को सेलेक्ट करके ब्रैकेट क्लोज करना है, बस इतना काम करना है। अभी क्या करेगा कि इन सारे नंबर को जोड़ेगा, जोड़ने के बाद उसमें से 200 जो अमाउंट है इसको माइनस कर देगा। एंटर करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर भी हम, यहाँ पर भी हमने माइनस किया है और यहाँ पर भी माइनस किया है। यहाँ पर जो है दो पार्ट में हमने इसको जोड़ा है, जैसे ए थ्री से ए फाइव तक पहला रेफरेंस और दूसरा रेफरेंस जो है ए सेवन से ए एलेवन तक। और यहाँ पर हमने एक ही फार्मूले में सभी को पहले जोड़ दिया है और उसके बाद माइनस कर दिया है, ए सिक्स में जो वैल्यू है उस वैल्यू को माइनस कर दिया है। तो दोस्तों उम्मीद है कि वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर मेरे समझाने का तरीका अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं फिर से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।